अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। मैं हूँ Hazekah अली और मेरे साथ हैं
तारिक नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों जहाँ रहें खुश रहें, माँ बाप का ख्याल करें क्योंकि माँ बाप है तो सभी कुछ है। आज की हमारी वीडियो है,
आज की हमारी वीडियो है attacks on India sovereignty. So start करते हैं अपनी वीडियो को, लाइक स्टार्ट। तो वीडियो का टाइटल है, ओके गाइस, तो वीडियो का टाइटल है attacks on India sovereignty in USA sanctions.
ऐसा ही है ना,
So start करते हैं वीडियो।
आज
Hello and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently USA के एक बहुत ही famous newspaper outlet Wall Street Journal पे फ्रंट पेज की एड आई। वहां पर लिखा था कि India के वित्त मंत्री सहित कई जो और ऑफिशियल्स हैं India में, इन पर इकोनॉमिक Sanctions लगाए यूएस गवर्नमेंट। और इसके रिस्पॉन्स में भारत की तरफ से रिप्लाई ये आया कि ये अपने आप में अटैक है ऑन इंडियन सॉवरेनिटी, जो हमारी संप्रभुता है इस पर आक्रमण किया जा रहा है। यहां पर आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल है attack on Indian sovereignty. Now again ये बहुत ज्यादा हैवी वर्ड्स हैं और ये जो हैवी वर्ड्स हैं ये यूज किए हैं भारत सरकार में एक सीनियर एडवाइजर ने, क्योंकि यहाँ पर आप देख पाओगे जो एड है ना ये अपने आप में India यूएस रिलेशंस को बुरी तरीके से डैमेज भी कर सकती है। अब ये आपके सामने न्यूज़पेपर है वॉल स्ट्रीट जर्नल का। जिस तरीके से हमारे यहाँ बहुत सारे अखबार हैं, द हिंदू हो गया, Hindustan Times, Times of India, तो उसी तरीके से यूएसए में एक बहुत ही बड़ा न्यूज़पेपर है वॉल स्ट्रीट जर्नल। अब वॉल स्ट्रीट जर्नल का जो फिजिकल न्यूज़पेपर है ना, आपने देखा होगा काफी बार India में जो अखबार है वहां पे फ्रंट पेज पर या फिर इवन अखबार के अंदर भी एक फुल पेज ऐड आती है किसी नई मूवी की, किसी नए शो की, या फिर अगर मान लो कोई कंपनी है वो कुछ एडवर्टाइज कर रही है, तो उसी तरीके से वॉल स्ट्रीट जर्नल के अखबार पे ये फुल पेज ऐड आई। और यहाँ पे लिखा क्या है, लिखा है वांटेड। नीचे यहाँ पर यह भी लिखा है मोदीज मैग्निट्स्की 11। अब ये जो मैग्निट्स्की 11 है ना, इसका रिलेशन डायरेक्टली रशिया से है, ये भी आपको बताऊंगा ये क्या कहानी है। मगर आगे देखो यहाँ पर लिखा है कि ये ऑफिशियल्स हैं India के जो India को बनाते हैं निवेश करने के लिए एक अनसेफ जगह। ये जो अपने आप में एडवर्टीजमेंट है ना, ये कह रही है कि भारत निवेश करने के लिए असुरक्षित देश है। आप सोच कर देखिए तो ये भारत के इकोनॉमिक इंटरेस्ट पे अटैक ही है, क्योंकि हमें आज के समय निवेश चाहिए। हम चाहेंगे कि यूएसए की कंपनीज India में निवेश करे, और आज के समय एक ऐसे टाइम में जब यूएसए में हमारी वित्त मंत्री है और वो वहां पर इंडियन इकोनॉमी को प्रमोट कर रही है, एक ऐसी ऐड आ जाए यूएसए के लीडिंग न्यूज़पेपर में कि जी India एक असुरक्षित जगह है निवेश के लिए, ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा कॉज ऑफ कंसर्न है। आगे ये ऐड में लिखा है कि यहाँ पे निर्मला सीतारमन, उसके अलावा, अ, जो इसरो की कमर्शियल आर्म के चेयरमैन हैं, अ, अंतरिक्ष कॉर्प के चेयरमैन, इनको, उसके अलावा सॉलिसिटर जनरल, अ, सुप्रीम कोर्ट के जज, कई और ऑफिशियल्स, इन सब पर यूएस गवर्नमेंट सैंक्शन भी इंपोज कर दे। नाउ एक बात यहां पर मैं क्लियर कर दूं कि ये जो ऐड है ना, ये वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खुद नहीं छापी, हालांकि इस ऐड को अप्रूवल वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दी है। मेरे हिसाब से ऐसी ऐड को अप्रूव नहीं करना चाहिए था जहां पर यह बात की जा रही है कि अमेरिकन गवर्नमेंट एक फ्रेंडली कंट्री के मिनिस्टर्स पर Sanctions इंपोज कर दे, मगर वॉल स्ट्रीट जर्नल में ये ऐड पब्लिश हो गई। तो ये बात अभी के लिए मैं क्लियर कर दूं कि इस ऐड से बाइडन का कोई रिलेशन नहीं है, वॉल स्ट्रीट जर्नल का डायरेक्टली कोई रिलेशन नहीं है। ये ऐड एक्चुअली पब्लिश करी है अमेरिका के एक एनजीओ ने। इस एनजीओ का नाम है फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम और यहाँ पे आप नोटिस करोगे ऐड के नीचे ये इनका लोगो भी है, फ्रंटियर्स ऑफ फ्रीडम। इन लोगों ने पैसा दिया वॉल स्ट्रीट जर्नल को और फिर ये ऐड छपी। मगर भारत में लोग फ्रंटियर्स फॉर फ्रीडम पर फोकस नहीं कर रहे क्योंकि लोग जानते हैं कि ये सिर्फ एक मखौटा है, ये एक यूएस का संगठन है जिसको आप डोनेशन दोगे वो कोई भी ऐड पब्लिश करवा देगा। इस ऐड के पीछे जो असली आदमी है, जो इंडियन आर्टिकल्स में जिस पे आरोप लग रहे हैं कि इसने ये ऐड पब्लिश करवाई है, वो है रामचंद्र विश्वनाथन। यहाँ पे आप देख पाओगे Ramachandra Viswanathan who ran anti India ad against Modi government and finance minister Nirmala Sitharaman. और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है विश्वनाथन। अब आप एक माइंड में सोचोगे वेट वेट वेट, हमें तो लग रहा था कि यूएस की कोई ये साजिश है कि हमारे जब वित्त मंत्री गई जब यूएसए में तब इन्होंने ये ऐड छपवा दी, मगर रियलिटी में इस ऐड के पीछे एक इंडियन ओरिजिन के अमरीकी नागरिक हैं ये विश्वनाथन। तो ये सब क्यों हुआ, इनको क्या तकलीफ है India में निवेश से, ये क्यों चाहते हैं कि भारत के मिनिस्टर्स पर सैंक्शन लगा दे अमेरिका? वेल, ये समझने के लिए आपको जाना होगा 2004 में। आपने ओवर द इयर्स ना बहुत बार आर्टिकल में सुना होगा एंट्रिक्स देवास केस, इसको काफी बार इसरो देवास केस भी कहते हैं, जिसमें दो मेन ये पार्टीज हैं, एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन जो इसरो का कमर्शियल आर्म है, उसके अलावा देवास मल्टीमीडिया। इन दोनों के बीच में दुनिया भर के कोर्ट्स में, चाहे अमेरिकन कोर्ट हो, Canadian court, European court, Indian court, कई सालों तक लीगल बैटल हुई है। अब यहाँ पे आप कहोगे अच्छा ठीक है, तो देवास ये जो कंपनी है, इस कंपनी से क्या रिलेशन है विश्वनाथन का? देखिए, विश्वनाथन सीईओ थे देवास कंपनी के और देवास ने एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन के थ्रू इसरो के साथ 2004 में एक एग्रीमेंट किया जिसके अंडर इसरो सैटेलाइट लॉन्च करेगा इस कंपनी के लिए और ये कंपनी वो सैटेलाइट यूज करेगी। बाद में करप्शन का इशू सामने आ गया और 2011 में यूपीए गवर्नमेंट ने ये जो सारी डील थी ये कर दी कैंसिल। विश्वनाथन जो उस वक्त लीड कर रहे थे देवास को, इनको बड़ा गुस्सा आया। इन्होंने कहा कि अब मैं केस करूंगा, हर जगह केस करूंगा, और इन्होंने किया भी। जैसे मैंने आपको बताया यूएस, कनाडा, दुनिया भर में इन्होंने केस किया अंतरिक्ष पर और कई जगह वैसे ये केस जीते भी, मगर इन दी एंड भारत के सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट थी वो बाकी कोर्ट्स पर भारी पड़ गई। भारत में आज भी विश्वनाथन को देखा जाता है देवास कंपनी के फॉरवर्ड सीईओ के रूप में, जो दसियों हजार करोड़ के स्कैम में इन्वॉल्व थे, जिनका नाम बताया जाता है कि स्कैम में आया था। उसके अलावा भारत में जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, इन्होंने इनकी कंपनी का ऑक्शन भी करवा दिया था जून महीने में इसी साल। उसके अलावा एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने इन्हें एक भगोड़ा भी घोषित कर रखा है, मतलब कि India में स्कैम करके ये भाग गए। तो इससे आप समझ गए होंगे कि विश्वनाथन क्यों नाराज हैं करंट गवर्नमेंट से। बेसिकली India से ही इनकी नाराजगी क्यों है, ये चाहते नहीं है कि भारत में निवेश हो। लिख रहे हैं यहाँ पर कि India एक अनसेफ प्लेस है टू इन्वेस्ट, क्योंकि भारत में इन पर बहुत सारे आरोप लगे हैं, पर्टिकुलरली करप्शन के। मगर विश्वनाथन का ये कहना है यूएसए में कि जो करंट गवर्नमेंट है India में, ये इनके पीछे पड़ी है, ये ज़्यादा अग्रेसिवली इनको डील कर रही है। तो अब इसके रिस्पॉन्स में इन्होंने क्या कर रखा है कि यूएसए में बहुत सारे जो एनजीओ हैं उनको फंडिंग दे दी, उन, उनके साथ मिलकर काम किया और ये कोशिश करनी स्टार्ट कर दी कि यूएसए के एक सर्टन एक्ट के अंडर India पे सैंक्शन लग जाए। अब ये एक्ट कौन सा है? ये है global Magnitsky human rights accountability act. ये एक्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसकी कहानी जान के आपको काफी ताजुब होगा ना। पहली बात तो ना, मैग्निट्स्की एक्ट के बारे में जानने से पहले एक बात समझ लो कि जितना करप्ट India है ना, उससे कई गुना ज्यादा करप्ट आपको मिलेगा रशिया। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स को आप अगर देखोगे तो जहां पर भारत की रैंक है 180 में से 85 की, जो अपने आप में बहुत अच्छी रैंक नहीं है, मगर रशिया की रैंक आप देखोगे तो 136 है। और इसका रीजन ये है कि रशिया में जो जुडिशरी है ना, ये बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी है। व्लादिमीर पुतिन की सरकार जो मर्जी करना चाहे वो कर सकती है। अब 2009 में एक बड़ा एक अनफॉर्चुनेट केस हुआ, रशिया में एक टैक्स लॉयर थे सरगई मैग्निट्स्की के नाम से। कई लोग पूछते हैं कि रशिया में सिर्फ दो ही नाम होते हैं क्या, सरगई व्लादिमीर, सरगई व्लादिमीर। ये मैं भी सोचता हूँ काफी बार, मतलब तीन चार नाम इनके फेमस हैं, मिखाइल, सरगई, व्लादिमीर, उसके अलावा ज्यादा नाम दिखते नहीं है इनके। खैर अब तो सरगई मैग्निट्स्की ये रशिया में एक टैक्स लॉयर, इन्होंने देखा कि रशिया में करोड़ों रुपए का करप्शन हो रहा है और रशियन टैक्स ऑफिशियल्स चुपचाप मिलियंस ऑफ डॉलर्स का करप्शन करके बाहर के बैंक्स में पैसा स्टोर कर रहे हैं। जब मैग्निट्स्की ने ये इशू रेज करने की कोशिश करी तो रशिया में तंत्र इतना ज्यादा ताकतवर है कि इन रशियन टैक्स ऑफिशियल्स ने ना करप्शन, इंटरनल करप्शन जुडिशरी के साथ करके वापस मैग्निट्स्की पर ही केस कर दिया और इन पे आरोप लगा दिया फ्रॉड का। मैग्निट्स्की को उसके बाद जेल हो गई और जेल में इनको कई बीमारियां हो गई। रशियन गवर्नमेंट ने इनका इलाज करवाने से मना कर दिया और फिर जेल में ही एक दिन इनकी मौत हो जाती है। नाउ मैग्निट्स्की का जो केस है ये यूएसए को बड़ा इंटरेस्टिंग लगा। तो यूएसए में बहुत सारे जो लॉ मेकर्स हैं उन्होंने इस केस को पिकअप कर लिया और इन्होंने ये सोचा कि व्लादिमीर पुतिन की सरकार को टारगेट करने का बहुत अच्छा तरीका है ये केस, इसी आदमी के नाम पर ना हम यूएसए में बनाते हैं एक कानून और उस कानून के अंडर हम रशिया में जो व्लादिमीर पुतिन के करीबी लोग हैं उन पर लगाएंगे Sanctions. और इसी तरीके से जन्म हुआ मैग्निट्स्की एक्ट का। और व्लादिमीर पुतिन आप इमेजिन कर सकते हैं नफरत करते हैं मैग्निट्स्की एक्ट से, क्योंकि जब भी इस एक्ट का मेंशन होता है रशियन मीडिया में, लोगों को याद आती है सरगई की कि किस तरीके से उसने करप्शन एक्सपोज करने की कोशिश करी, अंत में उस पर ही केस हो गया और वो जेल में मारा गया। तो अभी जो वॉल स्ट्रीट जर्नल में एड पब्लिश हुई है ना, वहां पर ऐसा ये लोग दिखा रहे हैं कि जो मैग्निट्स्की के साथ हुआ था ना, वही विश्वनाथन के साथ हो रहा है, जबकि दोनों केसेस कंप्लीटली डिफरेंट है। मगर इससे हमको ये भी दिखता है कि यूएस मीडिया कितना ज़्यादा इररिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि इस एड में पहली बात तो मैग्निट्स्की जो एक बहुत ही सैड केस था उसका यूज किया जा रहा है India को टारगेट करने के लिए, इंडियन गवर्नमेंट को टारगेट करने के लिए। फिर आगे ये यहाँ पर ऐड करते हैं कि India अनसेफ प्लेस है टू इन्वेस्ट, फिर ये Sanctions की भी डिमांड करते हैं मैग्निट्स्की एक्ट के अंडर ही। तो इतना कुछ एक आदमी यहाँ पर करवा रहा है यूएसए के अखबारों में, और यूएसए के अखबारों ने सिंपली ना यहाँ पर यही किया है कि ऊपर लिख दिया पेड एडवर्टीजमेंट। तो अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि क्या अमेरिका का जो मीडिया है ये वेपनाइज हो चुका है? कोई भी अगर मान लो भारत से भागता है, किसी पर आरोप लगे हैं फाइनेंशियल फ्रॉड के या किसी और टाइप के आरोप लगे हैं, वो यूएस में जाकर इस टाइप की एड पब्लिश करवा सकता है और भारत के बारे में ये सब लिख सकता है? Is it allowed? तो ये एक ऐसा इशू है जो अब टाइम आ चुका है कि India प्रॉपरली रेज करे यूएसए के साथ कि आपका जो मीडिया है ये क्या ऐसी बातें ओपनली पब्लिश कर सकता है एडवर्टीजमेंट के नाम पर कि भारत पे सैंक्शन लगा दो, भारत पे निवेश मत करो? ये तो कोई एड भी नहीं हुई, ये तो क्लियरली एक प्रोपेगेंडा है। तो क्या यूएस एक फ्रेंडली कंट्री के अगेंस्ट अपने मीडिया में ये प्रोपेगेंडा अलाउ करेगा या नहीं करेगा? ये हाई लेवल पर ये बात उठाने की आवश्यकता है। नहीं तो मैं आपको बता दूं, एक बार ये एग्जाम्पल सेट हो गया तो बहुत से लोग हैं यूएसए में और देशों में, वो इसी तरीके से भारत को टारगेट करना चाहेंगे एडवर्टीजमेंट्स के जरिए। तो फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपके हिसाब से इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या हो सकता है? लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और फाइनली मैं यहाँ पे आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, एक एमसीक्यू यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि सौरव गांगुली को कौन रिप्लेस करेगा एज बीसीसीआई प्रेसिडेंट? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, रवि शास्त्री, कपिल देव, रॉजर बिनी या फिर सुनील गावस्कर। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं आपको दूंगा नहीं क्योंकि इजी क्वेश्चन है, इसके बारे में आपको बताना चाहिए। जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग भी समझ पाए कि सही आंसर क्या है। फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं जेन्युइन तरीके से, तो आप अनअकैडमी का स्पेशल कॉम्बो पैकेज परचेज कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक इस कॉम्बो पैकेज का। नाउ इस कॉम्बो पैकेज की खास बात यह है कि आपको यहाँ पर प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की तैयारी करने का मौका मिलता है इन अ सिंगल परचेज। ये सारे जो आप कोर्सेज हैं अलग-अलग परचेज करोगे तो टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा पे करने होंगे, तो कॉम्बो में वैसे ही आपकी सेविंग होती है। तो अगर मान लीजिए अभी आपका प्लान है कि आप दो तीन साल में आराम से यूपीएससी के एग्जाम का एक प्रॉपर अटेम्प्ट देंगे, तो जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं कभी भी पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो पी डी टेन और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will start falling. सिर्फ तीन हज़ार रुपये में यूपीएससी ऑप्शनल, प्रीलिम्स, मेंस तीनों की तैयारी आप कर सकते हैं with Unacademy. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.
जी जनाब। अच्छा, ऐसा भी पॉसिबल है? मतलब मैं तो, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा।
लेकिन एक तरीके से India पे डायरेक्टली एक हमला,
बिल्कुल, असल में होता ये है कि इशारातन, इशारे के ज़रिए किसी तरीके से किसी पे, लेकिन ये तो प्रॉपर क्लियर है।
इनडायरेक्टली कोई बात बोलना,
अच्छा, एक और हरकत आप नोट करें, किसी एनजीओ के थ्रू ये, हाँ, ताकि, हाँ, ताकि, ताकि डायरेक्ट नाम भी ना आए।
हम्म, एनजीओ को एक तरीके से मोहरा बनाया गया क्योंकि फंडिंग की गई होगी तो जाहिर सी बात है बात तो मानेंगे।
और एक और चीज़ है कि क्या इस तरह के इश्तिहार एक अखबार का, एक न्यूज़पेपर का एक लॉ होता होगा, एक कानून होता होगा, तो कोई आप देखें, एक मैं, मैं फ़र्ज़ करो इश्तिहार देता हूँ, इश्तिहार तो अखबार नहीं दे रहा ना, मतलब इश्तिहार तो बाहर से आ रहा है।
हम्म हम्म वैसे कैसे कुछ भी छाप देंगे किसी भी कंट्री के बारे में। हम्म हम्म हम्म
अब इश्तिहार में मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, मेरी मर्ज़ी है, मटेरियल मेरा है, मैं उसके चार्जेस दे रहा हूँ, तो क्या मैं किसी भी बंदे को टारगेट कर सकता हूँ?
हम्म हम्म गलत है।
मतलब क्या मैं किसी भी बंदे को, ये एक सोचने की बात है, एक लॉ होने चाहिए, कानून होगा।
और उसको अप्रूव कैसे कर दिया? मतलब एक सेंसेबल लोग बैठे होंगे, पढ़े लिखे मैच्योर लोग बैठे होंगे जो इन चीज़ों को समझते होंगे, तो उन्होंने अप्रूव कर दिया तो कर दिया कैसे?
हम्म। अच्छा, आप एक और चीज़ नोट करें कि इन्होंने एक तीर से, Prashant Dhawan जी ने उस बात पे गए नहीं, लेकिन आप नोट करें कि एक तीर से दो शिकार हुए।
कैसे?
सबसे पहले तो टारगेट किसको किया
India को
और किस लॉ के थ्रू किया,
रशिया वाले इंसिडेंट के थ्रू।
तो अब आप एक अंदाज़ा लगा लें, एक इश्तिहार और चालाकी, दूरंदेशी, एक जहानत उनकी देखें कि उन्होंने एक तीर से दो शिकार किए, उन्हें भी झंझोड़ा। जैसे जहां पर भी वो वाले लॉ का जिक्र होगा तो उन्हें गिल्टी फील होगा, उनकी बु-, उनको बुरा लगे।
उनको बुरा लगता है, वो हेट करते हैं ना इस लॉ को, उनको नफरत है।
तो आप, तो अब आप बताएं कि कितनी गहरी साजिश, कितनी गहरी प्लानिंग
बिल्कुल। अच्छा, मैं एक चीज़ नहीं समझ पाई हूँ कि अ, वैसे तो बोलना, बोलने वाले की ज़बान नहीं रोकी जा सकती है, मुंह नहीं रोका जाता, मारने वाले का हाथ रोका जा सकता है। और बोलने पे जब लोग आते हैं तो कुछ भी बोलते हैं, उनका हकीकत से अगर ताल्लुक ना भी हो तो लोग बोलने वाले बोल देते हैं कुछ भी। मुझे ऐसा लगता है विश्वनाथन और मैग्निट्स्की जो है कि दोनों, वो जो मैग्निट्स्की, मैग्निट्स्की एक्ट है, एक्ट है जो बना बाद में उनकी डेथ के बाद, और उन्होंने एक तरीके से अ, सच्चाई के लिए एक्सपोज किया था सब कुछ, जो भी करप्शन हो रही थी, जो भी हो रहा था, तो फिर उनको दबा दिया गया, जेल करवा दी गई, उल्टा फ्रॉड का केस लगाकर।
लॉ है।
तो वो तो टोटली बात अलग है, वो तो टोटल जो भी इंसिडेंट है, जो भी वाकया है, वो बिल्कुल ही अलग है।
हम्म,
और ये जो विश्वनाथन है, ये बाकायदा फ्रॉड करके भागे, एक तरीके से करप्शन का दस हजार लाख करोड़ करप्शन कम होता है, इतना बड़ा अमाउंट करप्ट करके भागे और एक तो उन्होंने जगह भी दे दी इनको।
बिल्कुल।
तो आप ये देखें कि कोई भी इंसान बड़े से बड़ा क्राइम कर ले, बड़े से बड़ा कोई भी जुर्म कर ले, उसका उसकी कोई देख रेख नहीं है।
हम्म।
अगर वो India से निकल गया या पाकिस्तान से निकल गया या अपने मुल्क से निकल गया तो वो सेफ है, उनको ये जगह दे देंगे, उनको ये रख लेंगे।
अक्सर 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 आपने नोट किया होगा कि हमारे यहाँ पर भी जित, जितने भी लोग हैं जो भी करप्शन करके गए हैं, मनी लॉन्ड्रिंग की है, वो बाहर मुल्कों में सेफ़ हैं।
मिनिस्टर्स हाँ सेफ हैं।
अच्छा, ये चीज़ India और पाकिस्तान हम दोनों को समझनी चाहिए।
रेज करना चाहिए ना ये इशू तो।
नहीं, ये क्या चीज़ है पता है?
ये क्या है?
ये ये चीज़ है कि फिर उन्हीं लोगों को ये मोहरा बनाते हैं, उन्हीं लोगों को ये यूज़ करते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक जगह दे के, पनाह दे के, अपने कंट्री में रख के।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब हमारे जितने भी लोग हैं, अक्सर देखिए आप लंदन में बैठे हुए हैं, हमारे जितने भी लोग हैं स्विस बैंकों में उनके अकाउंट हैं।
हम्म। <clears throat> आप आप हम्म।
जब पूरी दुनिया को पता है, पूरे अदालत में आ चुका हो कि यार यहाँ से ये करप्शन करके भागे हुए लोग हैं, लेकिन स्विस बैंक एक ऐसा बैंक होता है जो आपके काला या सफ़ेद कोई भी पैसा वो रखे, तो सबसे पहले तो ये भी तो सोचने की बात है कि ऐसा लॉ ही उन्होंने क्यों बनाया।
अच्छा, मैं पैसा रख लेता है, सही। मुझे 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 एक चीज़ समझ में नहीं आती है। वैसे तो ये जो ये कंट्रीज़ हैं, ये जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं, ये बड़ी आवाज़ें उठाते हैं, इनको ह्यूमन राइट्स की बहुत लगती है, इनको ब्लैक मनी वाइट मनी की बहुत लगती है, आ, इनको तरक्की वगैरह की बहुत लगती है कि आप तरक्की करो, लड़ाई झगड़े छोड़ो, अपने मामला सुलझा लो, नहीं लड़ा करो, नहीं झगड़ा करो हर वक्त।
हम्म।
ऐसे स्टेटमेंट्स आ रहे होते हैं बड़े अमन अमान वाले इनकी तरफ से कि बड़े महान हैं, ये बड़े अच्छे हैं, और हमें थोड़ा सा मतलब डिग्रेड करते हैं, गिल्ट फील करवाते हैं कि हम ही लोग हमेशा झड़पे करते रहते हैं। मैं ये देखती हूँ इनके खुद के मसले मसाइल इतने हैं, इनके खुद के मसले मसाइल इतने हैं, और प्लस ये तो हमारे जो मुजरिम हैं, हमारे जो गुनाहगार हैं, हमारी पब्लिक के, हमारे लोगों के जिनको उन्होंने लूटा है, ये तो उनको खुद पनाहें देते हैं।
हम्म।
मैं बचपन में ये सोचती थी कि अगर आपने कुछ गलत किया है तो आप कभी नहीं बच सकते। ये तो मुझे बड़े होकर पता चला कि यार आप दूसरे कंट्री फरार हो जाओ, भाग जाओ अपने मिनिस्टर्स को देखकर, और फिर आप निकल गए तो निकल गए, फिर फिर आप निकल गए तो निकल गए, फिर आप हत्ते नहीं चढ़ने वाले।
हम्म।
तो इनके लिए भी कुछ करना चाहिए कि वहाँ पे भी ये लोग पकड़ें, गिरफ्तार करें इनको, इन पे बाकायदा केसेस चलें।
अच्छा, मज़े की बात, अच्छा नहीं नहीं, ये ये वो लोग होते हैं जिन्हें वो जब ज़रूरत पड़ती है मोहरों के तौर पे यूज़ करते हैं। जब उनको ज़रूरत होती है तो उन्हें फिर ये मुल्क के हवाले भी कर सकते हैं जब उन्हें ज़रूरत हो।
हम्म।
जब उन्हें ज़रूरत नहीं है तो इन्हीं को यूज़ किया जा सकता है ब्लैकमेलिंग के तौर पे। जब उन्होंने देखिए कोई भी बयान देना है इनके थ्रू बुलवा लिया, अब देखिए एनजीओ के थ्रू एक ऐड लगवा लिया, उस ऐड के थ्रू दो कंट्रियों को मैसेज दे दिया।
हम्म। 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 हम्म हम्म सही।
अच्छा, बीच में इनका भी एक सिस्टम आ गया कि ये उन्हें फंडिंग कर रहे हैं।
हम्म।
तो बस यही है कि किसी भी तरीके किसी भी तरीके से वक्त पड़ने पे हमने करना क्या है। ये अप, ये, ये ताश खेलते हैं ना जैसे लोग, ताश के जो पत्ते होते हैं उन पत्तों को कब यूज़ करना है।
हम्म। हम्म। लेकिन एक चीज़ है, मुझे वीडियो में थोड़ा सा मतलब सुन के बुरा लगा और मैं मैं, मैं ये समझती हूँ कि आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि इस तरीके से अगर आप India को टारगेट कर रहे हो, कुछ भी बोल रहे हो कि सॉवरेन कंट्री नहीं है India, India कैसे नहीं है, और आप, आप सेफ नहीं हो, आप वहाँ पे फर-, अ, मतलब इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हो, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है।
हम्म हम्म कितनी बड़ी बात, बड़ी बात।
और दूसरे कंट्रीज जब उन्होंने ये एडवर्टाइजमेंट देखा होगा, जब उन्होंने ये ऐड देखी होगी, तो उन, उनको भी क्या सोच आया होगा, क्या फील आया होगा, या वो थोड़े से वो भी तो झिझक गए होंगे, डर गए होंगे।
कुछ अच्छा, कुछ दिन पहले हम देख रहे थे कि अमेरिका बड़ा हम पे मेहरबान हो रहा है, बड़े ऐसे बयानात दे रहे हैं पाकिस्तान के हवाले से।
हाँ ना, सही।
कुछ एक दो दिन पहले की खबर है कि बाकायदा इसने अमेरिकन सदर ने बाकायदा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा बयान दे दिया एटम एटम के हवाले से कि पाकिस्तान एक सेफ़ कंट्री नहीं है, एटम एटम एटमी कंट्री है पाकिस्तान, एटमी ताकत रखता है, सेफ़ कंट्री नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये भी बड़ी एक अपने आप में एक, इस वक्त इनके क्या हालात चल रहे हैं, क्या इनकी स्ट्रेटजी चल रही है, किस तरीके से कभी भी किसी के साथ हो जाते हैं, कभी कभी किसी के ख़िलाफ़ होता है।
हम्म। सही।
तो एक लेटेस्ट वीडियो थी, दोबारा किसी और हिसाब से मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह।